समणों के जितने भी संत हैं, डॉक्टर Ambedkar, गुरु घासीदास, बिरसा मुंडा, पेरियार, फूले, साहू, गुरु रविदास, गुरु गाडगे जी, गुरु चांद ठाकुर, गुरु हरचंद ठाकुर, कबीर साहब, काशीराम जी, जो भी हैं, तमाम लोगों ने जिन्होंने समणों के उत्थान के लिए, समणों के अधिकार के लिए या तो समूह बनाए या संगठन बनाए या बुद्ध जैसे महासमण ने पूरा का पूरा संघ बनाया, संघ के नियम दिए। वो सारी क्रांति जितनी भी थी जो सफल रही, जैसे बुद्ध की क्रांति कई सौ साल, बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ साल तक सफल रही। और छोटे मोटे अधिकार जो आए या जो आधुनिक भारत में संविधान के तहत में जो अधिकार आया, ये सारे के सारे अधिकार आज के समय क्यों स्टेबल नहीं है, क्यों रुके हुए नहीं हैं, क्यों उनतीस लाख संगठनों के होने के बावजूद भी ये सारे अधिकार लगातार जैसे मुट्ठी में रेत फिसलती है ऐसे ही फिसलते जा रहे हैं। इसके क्या कारण हैं? अगर सभी संगठनों से, चाहे वो साधु संतों के मतों के हैं, समणों के, या समणों के सरकारी कर्मचारियों के अलग-अलग डिपार्टमेंटों के, या समणों के सामाजिक Bamcef टाइप के, या समणों के वॉलंटियर टाइप के समता सैनिक दल या भीम आर्मी टाइप के, या जो एजुकेशन के हैं, या जो आर्थिक संगठन हैं, या जो बौद्ध में भारत बनाने के जो धार्मिक संगठन खासतौर से चलते हैं वो हैं, और या वो संगठन हैं जो राजनीतिक एजेंडे पर काम करते हैं। इन सभी संगठनों के आकाओं से, मालिकों से अगर आप पूछोगे कि क्या कारण है कि हमारे अधिकार रेत की तरह मुट्ठी से फिसलते जा रहे हैं, तो ये सब एक बात पे आकर रुकते हैं कि एक साथ इकट्ठे नहीं हैं। जब तक एक साथ इकट्ठे नहीं होंगे तब तक अधिकार जाते रहेंगे, बचे रहेंगे, बचेंगे नहीं। पर कमाल की जो बात है और जो हंसी की बात है वो ये है कि ये सारे संगठनों के मालिक ये जानते हैं कि बिना इकट्ठे हुए कोई अधिकार बचेगा नहीं, पर फिर भी ये पूरी ताकत लगाकर अकेले अकेले काम करते हैं और कभी एक साथ बैठकर अपने सारे संगठनों को एक करने की सोचते भी नहीं हैं।
धम्म के सारे संगठन एक हो सकते हैं। गुरु रविदास जी के जितने डेरे हैं वो सब एक हो सकते हैं। संतों के सारे मठ और सारे आश्रम एक हो सकते हैं। जितने भी भारत में कबीर भवन, रविदास भवन, Ambedkar भवन, बुद्ध विहार, आश्रम मठ हैं, इन सब की एक कमेटी बन सकती है। जितने भी लड़कों के दलबल वॉलेंटियर हैं उन सबका एक सिस्टम बन सकता है। जितने भी सरकारी कर्मचारी हैं उन सबका एक सिस्टम बन सकता है। जितनी भी राजनीतिक पार्टी हैं समणों की, उनका एक सिस्टम बन सकता है, पर बनता नहीं है। आप अगर इनसे पूछोगे तो ये आपको पाँच हजार बहाने बता देंगे और इतने उस्ताद लोग हैं कि आप उनकी हाँ में हाँ मिला कर आओगे। आप उनसे, क्योंकि आपकी जानकारी ज़्यादा नहीं है, इसलिए आप उनसे प्रति उत्तर नहीं दे पाओगे या प्रति प्रश्न नहीं कर पाओगे। पर अगर आप ध्यान दोगे और बात को समझोगे और सच्चे दिल से इस बात का आकलन करोगे तो आप पाओगे कि ये जो छोटी-छोटी बीमारियां हैं ये हमारे बच्चों के भविष्य के मौत का कारण हैं। मैं यहाँ आपको एक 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 बीमारी के बारे में बताऊंगा, क्या बीमारी है, उसका इलाज क्या है और कौन उस इलाज को कर रहा है, कैसे उसको जीता जा सकता है। हमारी जो लड़ाई है, हमारा जो संघर्ष है, वो किसी वमण से, किसी Vaman से, किसी बम्मण से, किसी विदेशी से, किसी बाहर के आदमी से नहीं है। ये बहकाने वाली बात है। हमारा जो संघर्ष है और हमारा जो संघर्ष है और हमारी जो लड़ाई है, वो हमारे खुद के अंदर, समणों के अंदर जो उनतीस लाख संगठन, मत, डेरे, आश्रम, अलग-अलग संगठन संस्थाएं, एनजीओ बनाकर जो लोग काम कर रहे हैं और हमारे जो मत मतों के मतांतर जितने मत मानने वाले लोग हैं वो आपस में उलझे हुए हैं, एक दूसरे के विरुद्ध खड़े हुए हैं, उनसे है हमारा संघर्ष। संविधान ये कहता है मुझे संख्या बल चाहिए, जिसके पास इक्यावन परसेंट संख्या बल है मैं उसकी बात मानता हूं। और समणों के पास कोई कहता है पचासी परसेंट है, पचासी परसेंट, कोई कहता है नब्बे परसेंट है, कोई कहता है पचानवे परसेंट है और कोई कोई तो सत्तानवे परसेंट का दावा देता है। पर टुकड़ों में टूटा हुआ है और इतने ज़्यादा टुकड़ों में टूटा हुआ है कि वो एक परसेंट के बराबर भी एक साथ इकट्ठा नहीं होता। तो संविधान आपको अधिकार देगा कैसे? संविधान मजबूर है पर मजबूत है। अगर आप मजबूती से इकट्ठे होते हैं तो संविधान आपके साथ है, और अगर आप मजबूती से इकट्ठे नहीं होते हैं, एक एक परसेंट के टुकड़ों में बटे रहते हैं, तो फिर संविधान आपकी कोई मदद नहीं कर सकता और संविधान के अलावा दुनिया में भी कोई आपकी मदद नहीं कर सकता।
इसलिए वो क्या कमियां हैं, क्या कारण हैं, क्या उसके परिणाम आने हैं, कैसे वो ठीक होगा, सारे समण लोग कैसे एक साथ आएंगे, कैसे नहीं आएंगे, उनकी क्या कमियां हैं, क्या दिक्कत है, मैं इस सीरीज़ में आपको एक एक करके बताऊंगा। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।